प्रिय छात्रों, Ek Prayas चैनल पे आप सबका स्वागत है। आज मैं आप सबके साथ Bihar में आधुनिक काल का क्रम किस प्रकार से रहा इसको डिस्कस करेंगे। आधुनिक काल में देश के साथ साथ Bihar में भी केंद्रीकृत मुगल शासन के पतन के बाद क्षेत्रीय शक्तियों के उदय होने के कारण एवं प्रभाव को इस टॉपिक में डिस्कस करेंगे। साथ ही यूरोपीय कंपनियों का Bihar में आगमन तथा उसका राज्य के स्थापना, शासन स्थापना के लिए जो Bihar में उन्होंने संघर्ष किया तथा अंग्रेज़ों का जो विजय हुआ, उन सब का अध्ययन भी इस चैप्टर में करेंगे। साथ ही जो विभिन्न जन आंदोलन हुए उसका भी सूक्ष्म विश्लेषण हम इस टॉपिक में करेंगे। तो चलिए आइए शुरू करते हैं Bihar आधुनिक काल के साथ में। तो सबसे इसको सबसे पहले जो ये काल है इसको पंद्रह सोलह पॉइंट्स में देखेंगे और फिर इसके बाद जन आंदोलन के बारे में देखेंगे। जैसे पहला पॉइंट है कि Bihar में यूरोपीय व्यापारी कंपनियों का आगमन सत्रहवीं शताब्दी में प्रारंभ हुआ। यहाँ अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का प्रमुख केंद्र था। Bihar के क्षेत्र में सर्वप्रथम पुर्तगाली आए थे। तो जैसे क्वेश्चन एक बार पूछा हुआ BPSC में कि Bihar में सबसे पहले कौन आए थे विदेशी, तो पुर्तगाली आए थे, जिन्होंने अपना व्यापारिक केंद्र हुगली में स्थापित किया था और हुगली से ये नाव से पटना आते थे, मसाले, चीनी मिट्टी के बर्तन लाते थे और वापसी में सूती वस्त्र लेकर चले जाते थे। दूसरा पॉइंट ये है जो इस बार BPSC में पैंसठवीं BPSC में क्वेश्चन भी आया था कि सत्रहवीं शताब्दी के मध्य तक डचों ने Bihar के कई स्थानों पर सोड़े का गोदाम स्थापित किया था। सर्वप्रथम डचों ने पटना कॉलेज की उत्तरी इमारत में 1632 ईस्वी में डच फैक्ट्री की स्थापना की थी। तो यही क्वेश्चन आया था कि पटना कॉलेज में डचों ने फैक्ट्री की स्थापना कब की थी, तो 1632 में की थी। तीसरा महत्वपूर्ण पॉइंट है कि सोलह सौ बासठ ईस्वी में बंगाल में डच मामलों के प्रधान नॉर्थियस बैंगडेन बरूक ने मुगल सम्राट औरंगजेब से व्यापार से संबंधित एक फरमान बंगाल, Bihar और उड़ीसा के लिए प्राप्त किया था। डच यात्री ट्रेवरिन 21 दिसंबर 1665 को पटना पहुंचा था और उसके बाद उसने छपरा की यात्रा की और छपरा में उस समय सोड़े का शुद्धिकरण किया जाता था। ये भी क्वेश्चन एक बार पूछा हुआ है कि सोड़े का शुद्धिकरण आधुनिक काल में Bihar में कहाँ होता था, तो छपरा में होता था। चौथा पॉइंट है सत्रह सौ अंठावन ईस्वी में अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी ने Bihar में सोड़े के व्यापार पर एकाधिकार प्राप्त कर लिया था। नवंबर सत्रह सौ उनसठ में बेतरा के निर्णायक युद्ध में डच अंग्रेजों से पराजित हुए और उनका अस्तित्व लगभग समाप्त हो गया। तो यह क्वेश्चन एक बार पूछा हुआ है कि बेतरा का युद्ध कब हुआ था और किसके बीच में हुआ था, तो सत्रह सौ उनसठ में डचों का अंग्रेजों के साथ जो है युद्ध हुआ था। पांचवा पॉइंट है कि भारत में फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना फ्रैंकोइस मार्टिन के नेतृत्व में सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में की गई थी। तो ये ये भी क्वेश्चन एक बार आया कि फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना Bihar में कब हुई थी, तो सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में। और सत्रह सौ चौंतीस ईस्वी में उन्होंने पटना में माल गोदाम की स्थापना कर लिया था। फ्रांसीसी कंपनी की मुख्य दिलचस्पी Bihar से सोडा प्राप्त करना था।
फिर अंग्रेजों ने मार्च सत्रह में चंद्रनगर पर कब्जा कर लिया। कासिम बाजार में फ्रांसीसी कंपनी के प्रमुख एम जियोलो को बंगाल छोड़ना पड़ा। जियोलो 2 मई सत्रह को भागलपुर और 3 जून को पटना पहुंचे थे। पटना में Bihar के डिप्टी गवर्नर उस समय राजा राम नारायण जी ने जियोलो का स्वागत किया था। नेक्स्ट पॉइंट है 1774 से 75 ईस्वी के बीच में पटना में डेनमार्क की कंपनी की फैक्ट्री की स्थापना हुई। मई 1775 में पटना की डेनिस फैक्ट्री के प्रमुख जॉर्ज वर्नर की कंपनी भी सोडे का व्यापार करती थी। नेक्स्ट पॉइंट है कि अधिकतर इतिहासकारों का मानना है कि ईस्ट इंडिया कंपनी के अस्थायी माल गोदाम की स्थापना सोलह सौ इक्यानवे ईस्वी में पटना के गुलजार बाग में की गई थी। कंपनी की रुचि अमवर्ती कैलिको वस्त्र एवं कच्चे रेशम से संबंधित व्यापार में थी। इसके अतिरिक्त वे सोडा और अफीम को भी व्यापार का अभिन्न अंग मानते थे। नेक्स्ट पॉइंट है कि सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में प्लासी का युद्ध हुआ। ये भी BPSC में पूछा हुआ है कि प्लासी का युद्ध कब हुआ था, सत्रह सौ सत्तावन में। बक्सर का युद्ध कब हुआ था, तो सत्रह सौ चौंसठ में। और इसके फलस्वरूप Bihar ब्रिटिश आधिपत्य में पूर्ण रूप से आ गया। तो ये क्वेश्चन आता है कि Bihar पूर्ण रूप से अंग्रेजी आधिपत्य में कब आया, ब्रिटिश आधिपत्य में, तो सत्रह सौ चौंसठ के बक्सर युद्ध के पश्चात। इसके बाद लॉर्ड क्लाइव तथा मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय के बीच 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को इलाहाबाद में एक संधि हुई थी, जिसके द्वारा कंपनी को Bihar, बंगाल एवं उड़ीसा की दीवानी प्राप्त हो गई थी। तो ये भी क्वेश्चन आता है कि किस संधि के तहत, तो इलाहाबाद की एक संधि हुई थी सत्रह सौ पैंसठ में, किसके बीच में, लॉर्ड क्लाइव और मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय के बीच में, जिसके बाद Bihar, बंगाल और उड़ीसा की दीवानी प्राप्त हो गई थी कंपनी को। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि 16 अक्टूबर सत्रह सौ छप्पन को मनिहारी के युद्ध में सिराजुद्दौला द्वारा शौकतगंज पराजित हुआ था। नेक्स्ट पॉइंट है कि 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को जो प्लासी का युद्ध हुआ, इसमें अंग्रेज विजयी हुए। मीर जाफर बंगाल का नवाब बनाए गए और उसके पुत्र मीरन जो था, मीर जाफर का पुत्र मीरन, उसे बंगाल का उपनवाब बनाया गया और Bihar की वास्तविक सत्ता राजा रामनारायण के हाथों में आ गई। नेक्स्ट पॉइंट है कि मीर कासिम ने सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से हटाकर मुंगेर स्थापित कर ली। ये क्वेश्चन BPSC में आया भी एक बार है कि किसने Bihar की, Bihar में मुर्शिदा, किसने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से हटाकर मुंगेर स्थानांतरित की थी, तो मीर कासिम ने कब, सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में, तथा वहाँ दुर्ग का निर्माण किया था। एलिस ने 24 जून सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी को पटना पर अधिकार कर लूटपाट की थी और अनेक निर्दोष लोगों की हत्या भी कर दी थी। नेक्स्ट पॉइंट है कि पटना में मीर कासिम ने अंग्रेज अधिकारियों का कत्लेआम किया और यह घटना पटना हत्याकांड के नाम से भी जानी जाती है। तो BPSC में एक बार क्वेश्चन ये भी आया था कि पटना हत्याकांड को किसने अंजाम दिया, तो मीर कासिम ने दिया। फिर पंद्रह नंबर पॉइंट है कि 2 सितंबर सत्रह सौ तिरसठ को Bihar के राजमहल के उदवानला के युद्ध में मीर कासिम अंग्रेजों के हाथ पराजित हुआ। 4 दिसंबर सत्रह सौ तिरसठ को कर्मनाशा नदी पार कर अवध राज्य की सीमा में प्रवेश कर गया।
सिक्सटी नंबर पॉइंट कि 22 अक्टूबर सत्रह को भारत की तीन प्रमुख ताकतों के साथ उसका युद्ध हुआ, जिसका परिणाम अंग्रेजों के पक्ष में रहा। अंग्रेज जीत गए थे सत्रह सौ चौंसठ बक्सर के युद्ध में। और बक्सर की पराजय से जहां मीर कासिम के भाग्य का सूर्यास्त हुआ, वहीं Bihar पर अंग्रेजों का पूर्ण अधिकार भी हो गया और इस तरह से Bihar में अंग्रेजी सत्ता स्थापित हुई। तो आप क्रम वैसे आपको याद ही होगा आप सब लोगों को, पुर्तगाली आए थे, फिर डच आए थे, फिर अंग्रेज आए थे, फिर डेन आए थे और फिर फ्रांसीसी आए थे। तो चलिए आगे, अब जो ये तो अंग्रेजी सत्ता यहाँ स्थापित हो गई और अंग्रेजी सत्ता जब स्थापित हुई Bihar में, उसके बाद विभिन्न प्रकार के शोषण किए जाने लगे और जो उस समय के जो जनजातियाँ थी उनके ऊपर भी शोषण किया जाने लगा। तो उनको जो जंगल में थे उनमें अंग्रेज व्यापारी लोग व्यापार के तौर पे जंगलों से उनको विस्थापित किए जाने लगे, वहाँ जो है इंडस्ट्रीज़ लगाए जाने लगे। तो ये सब चीज़ों के कारण क्या हुआ, उनके अंदर जो है कृषि भूमि उनसे छीनी जाने लगी। तो बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स थे जिनके कारण जो जनजाति थे वो आंदोलन करने को मजबूर हुए, उनसे मजदूरी कराई जाती थी, पैसे नहीं दिए जाते थे। तो बहुत सारे फैक्टर्स थे जिसके कारण उनके अधिकार छीने जा रहे थे। तो इन लोगों ने विरोध किया, जिसके कारण अंग्रेजी शासन के विरुद्ध एक जन आंदोलन प्रारंभ हो गया। तो कुल अंग्रेजी शासन में भारत में तेरह जनजातीय विद्रोह हुए, जो कि प्रमुख रूप से जो हुए तेरह जनजातीय विद्रोह, वो कुछ इस प्रकार हैं। जैसे पहला हुआ था तमार विद्रोह। इस शोषण नीति ने उड़ाव जनजाति, ये बेसिकली तमार विद्रोह किससे संबंधित है? उड़ाव जनजाति से संबंधित है। और उड़ाव जनजाति के विद्रोह लोगों ने इस विद्रोह को किया था और इस जनजाति ने सन सत्रह सौ नवासी में अपने विद्रोही तेवर दिखाने शुरू कर दिए थे। मतलब सत्रह सौ चौंसठ के बाद तो Bihar पे इस अधिकार ही हुआ था और 25 साल भी अभी नहीं गुजरे थे कि विद्रोह जनांदोलन स्टार्ट हो गया था इनके शोषण के खिलाफ। दूसरा चेरो विद्रोह हुआ था। यह आंदोलन लगभग 1800 ईस्वी में चेरो किसानों ने अपने राजा के विरुद्ध शुरू कर दिया था और चेरो सरकार भूषण सिंह उस समय थे, चेरो के जो नेता थे भूषण सिंह, उनके नेतृत्व में खुला विद्रोह शुरू हो गया। भूषण सिंह को तो अरेस्ट भी कर लिया गया और 1802 में इस विद्रोही चेरी नेता, चेरो नेता को फांसी दे दी गई। और जब भी कोई आंदोलन होता था उस समय तो जो नेता होते थे उनको फांसी पे या जो लोग विद्रोह कर रहे होते थे उनको दबाने की कोशिश अंग्रेजों द्वारा की जाती थी। फिर तीसरा जो महत्वपूर्ण है, जो BPSC में एक बार पूछा हुआ भी है, हो विद्रोह कब हुआ था? एक बार नहीं, मेरे ख्याल से दो तीन बार पूछा हुआ है। हो विद्रोह कब हुआ था? तो 1821-22 में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? तो छोटा नागपुर में ये जनजाति रहती थी। छोटा नागपुर के हो लोगों ने सिंहभूम के राजा जगन्नाथ सिंह के विरुद्ध यह विद्रोह किया था। मेजर रफसिज ने भी इनको बेवकूफ़ बनाकर यूज़ किया। और इस हो विद्रोह में एक गांव का जिक्र है, गुटिया लोर गांव का जिक्र मिलता है। फिर अगला कोल विद्रोह हुआ था। यह भी छोटा नागपुर, पलामू, सिंहभूम व मानभूम की कई जनजातियों का संयुक्त विद्रोह था, जिसका कारण अंग्रेजों के बढ़ते हस्तक्षेपों के शोषण के खिलाफ उपजा था।
कृषि और शिकार पर आश्रित लोगों से मनमाना कर वसूलने, अत्याचार किए जाने, चुकाने की असमर्थता में उनका ज़मीन दीकू दीकू जो होते थे, बाहरी लोग जो आते थे, जैसे अंग्रेज या जो विभिन्न जमींदार वर्ग के लोग होते थे, जो बाहर वाले लोग होते थे, उनको ज़मीन दे दी जाती थी अंग्रेज़ों के द्वारा, तो वो लोग दीकू कहलाते थे, तो ज़मीन उनको दे दी जाती थी, जिसमें झारखंड का महत्वपूर्ण स्थान था और उस समय तो झारखंड Bihar एक ही था। इसी विद्रोह ने प्रशासनिक व्यवस्था में सुधार की नींव रखी और यह जो हुआ था उसका नेतृत्व किया था बुधु भगत ने, सिंह राय, सूर्य मुंडा और अंग्रेजों की कमान कैप्टन विल्किंसन संभाल रहे थे उस समय। फिर भूमिज विद्रोह का चर्चा आता है। भूमिज विद्रोह 1832 में हुआ था। गंगा नारायण हंगामा भी इसको कहा जाता है, क्योंकि इसका नेतृत्व जो है बड़ाभूम के राजा बेलाक नारायण के पोते गंगा नारायण द्वारा किया गया था। तो अगर यही क्वेश्चन आ जाए कि भूमिज विद्रोह का अन्य नाम क्या है, तो गंगा नारायण हंगामा भी इसे कहा जाता है। प्रशासनिक व्यवस्था में सुधार का कारण जो है या इसके कारण यह विद्रोह हुआ था। फिर अगला एक बहुत महत्वपूर्ण विद्रोह हुआ था संथाल विद्रोह, जो कि वीरभूम, ढालभूम, सीभूम, मानभूम और बांकुड़ा के जमींदारों द्वारा सताए गए संथाल जनजाति के जो लोग थे, सत्रह नौ सौ नौ ईस्वी में संथाल परगना क्षेत्र, जिसे दामिने कोह कहा जाता था, तो संथाल जनजाति जो कृषि और वनों पर निर्भर थी, इन्होंने कंपनी और उसके समर्थित जमींदार सेवकों अधिकारियों को हानि पहुंचाई थी। जब इनका शोषण होने लगा तो इन्होंने जो कंपनी के लोग थे उनके समर्थक जो थे उनको हानि पहुंचाने लगे। और 1855 ईस्वी में हजारों संथालों ने भोगनाडीह के चुन्नू मांझी के चार पुत्रों सीधू, कान्हू, चांद तथा भैरव के नेतृत्व में एक सभा की, जिसमें इन्होंने अपने उत्पीड़कों के विरुद्ध लामबंद लड़ाई लड़ने की शपथ ली थी। तो संथाल विद्रोह 1855 ईस्वी में हुआ था। हजारों संथाल जो है इनके नेतृत्व में, सीधू, कान्हू, चांद और भैरव के नेतृत्व में यह विद्रोह किए थे। फिर अगला जो इम्पोर्टेंट आता है वो ताना भगत मूवमेंट है। तो 1914 ईस्वी में शुरू हुआ था, ये भी BPSC में पूछा हुआ क्वेश्चन है। टाना भगत कोई व्यक्ति नहीं बल्कि उरांव जनजाति थी की एक शाखा थी जिसमें कुड़ुक धर्म अपनाया गया था। मतलब कंफ्यूज नहीं होना है, टाना भगत कोई व्यक्ति का नाम नहीं है। यह आंदोलन जो है बेसिकली जतरा भगत ने चलाया था, जो कि जतरा भगत कहता था कि भगवान द्वारा उसको सिद्धि मिली है और वो अलौकिक सिद्धियों में रत रहता था और बचपन का नाम उसका धर्मेश था। तो धर्मेश नामक उरांव देवता ने आ, आ, दर्शन दिया था और यह बिरसा आंदोलन से ही जन्मा था टाना भगत आंदोलन भी। फिर उसके बाद एक महत्वपूर्ण विद्रोह हुआ नोनिया विद्रोह, जो कि 1770 से 1800 ईस्वी के बीच में Bihar के सोरा उत्पादक क्षेत्र जो हाजीपुर, तिरहुत, सारण और पूर्णिया में यह विद्रोह बेसिकली हुआ था, क्योंकि नोनिया जनजाति के लोग सोरा शोधन का काम ही करते थे। सोडा बेसिकली बारूद बनाने के उपयोग में लाया जाता था तथा नोनिया जाति द्वारा यह कार्य किया जाता था और असामी मध्यस्थ का कार्य करते थे। ब्रिटिश कंपनी एक बटा चार रकम देती थी असामी को और यह असामी बेसिकली नोनिया जनजाति हुआ करते थे।
फिर एक महत्वपूर्ण आंदोलन Bihar में हुआ, बहावी आंदोलन। इस आंदोलन के प्रवर्तक अरब के अब्दुल बहाव थे और अंग्रेज़ों के द्वारा अधिकृत भारत को दारुल हर्ब की संज्ञा इन्होंने दी थी और इसको समाप्त करके दारुल इस्लाम को स्थापित करने की शपथ ली गई थी बहाबियों के द्वारा, जिसका प्रमुख केंद्र पटना रहा। भारत में इस आंदोलन का नेतृत्व उत्तर प्रदेश के सैयद अहमद बरेलवी जो थे उनके द्वारा किया गया, जिनका जन्म सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में रायबरेली में हुआ था। संथाल विद्रोह जो हुआ, संथाल विद्रोह के परिणाम स्वरूप 30 नवंबर अठारह सौ छप्पन ईस्वी को संथाल परगना जिला की स्थापना हुई। एसली एडेप प्रथम जिलाधीश नियुक्त हुए। फिर एक सरदारी आंदोलन की चर्चा होती है कि ईसाई धर्म के व्यापक प्रचार के विरुद्ध जनजातीय सुधारवादी आंदोलन था यह सरदारी आंदोलन। अठारह सौ उनसठ से अठारह सौ इक्यासी ईस्वी के मध्य चला। इसका उल्लेख एस सी राय ने द मुंडाज में किया है। तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि द मुंडाज पुस्तक किसने लिखी है, तो एस सी राय ने लिखा है। कारण क्या था सरदारी आंदोलन का, तो भूमि के लिए लड़ाई। फिर एक महत्वपूर्ण आंदोलन खरवार आंदोलन की चर्चा होती है, जिसका नेतृत्व भागीरथ माझी द्वारा किया गया था। उद्देश्य था प्राचीन मूल्यों और जनजातीय परंपराओं को पुनः स्थापित करना और इसका जो प्रभाव क्षेत्र था वो संथाल परगना था। आंदोलन के प्रति पूर्ण समर्पण वाले सफाहोर कहलाते थे और उदासीन लोग बाबूजिया कहलाते थे। फिर एक बहुत फेमस आंदोलन हुआ था बिरसा मुंडा आंदोलन, जो कि अठारह सौ पंचानवे में हुआ था। कई बार यह क्वेश्चन BPSC में पूछा गया है। जनजातीय क्षेत्रों में व्यापक रूप से हुआ, जिसके नायक बिरसा मुंडा, जो कि भगवान के रूप में पूजे जाते थे आदिवासियों के बीच में, जनजातियों के बीच में। अठारह सौ पंचानवे तक लगभग छः हज़ार मुंडाओं का एक संगठन बन गया था, जो संगठित रूप से अंग्रेजों का विरोध करते थे। इसका मुख्य उद्देश्य था अंग्रेजी सरकार का पूरी तरह से दमन कर देना, छोटा नागपुर सहित सभी अन्य क्षेत्रों से दीकुओं को भगा देना, दीकू मतलब बाहरी लोगों को भगा देना। और तीसरा एक महत्वपूर्ण था कि स्वतंत्र मुंडा राज्य की स्थापना कर देना। अंग्रेजों ने भूमि अधिकार संबंधी नए नियम बनाए और काश्तकारी अधिनियम के अंतर्गत पहली बार मुंडारी खूंटकारी व्यवस्था को लागू किया। अठारह सौ तिरपन ईस्वी में अंग्रेजों और बहावियों के बीच में लड़ाई हुई, जिसमें बहावी जीत गए थे। और अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी में फिर से अंग्रेज और बहावियों के बीच में लड़ाई हुई, जिसमें अंग्रेज जीत गए। पटना में नेतृत्व लियाकत अली, जिसने उत्तर पश्चिम में सितना केंद्र बनाए थे, और इनायत अली हैदराबाद से थे। 1844 में 80 लोगों के साथ अफगानिस्तान जब जा रहे थे विलायत अली, तो लाहौर में उन्हें गिरफ्तार कर पटना भेजा गया और अठारह सौ इक्यावन बावन ईस्वी में उनकी मृत्यु हो गई। एक अंतिम विद्रोह बहुत ही फेमस लोटा विद्रोह मिलता है, जो कि मुजफ्फरपुर के जेल में हुआ था, पीतल के लोटा की जगह मिट्टी का लोटा देने के कारण। और यह विद्रोह कब हुआ था, तो अठारह सौ छप्पन ईस्वी में हुआ था। तो इस तरह से मैंने आप सबके साथ Bihar में जो आधुनिक काल में विभिन्न विदेशियों का जो भारत में आगमन रहा, उनका शासन सत्ता में जो आधिपत्य स्थापित किया उन सब ने विजयित होकर, तथा उनके द्वारा जो शोषण किया गया जनजातियों का, उन सभी आंदोलनों से जुड़े तथ्यों को मैंने आप सबके साथ डिस्कस किया। तो आप इन सबको नोट कर लें और उम्मीद है परीक्षा में आपको इससे काफ़ी लाभ भी होगा। और अगर आप लाभान्वित महसूस कर रहे हो तो कृपया अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Ek Prayas चैनल देखने के लिए धन्यवाद। अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिए तथा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसका लाभ पहुँचाइए। नेक्स्ट वीडियो में हम अगला टॉपिक डिस्कस करेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।